कैबिनेट ने नई शिक्षा नीति को हरी झंडी दे दी है। चौंतीस साल बाद शिक्षा नीति में अब बदलाव किया गया है। नई शिक्षा नीति की उल्लेखनीय बातें इस प्रकार हैं। अब जो नर्सरी है वो चार साल के बच्चे कर पाएंगे। पाँच साल का ये फंडामेंटल एजुकेशन रहेगा जिसमें नर्सरी, जूनियर एलकेजी और सीनियर केजी, फर्स्ट और सेकंड स्टैंडर्ड होंगे। तीन साल का प्रिपेरेटरी होगा जिसमें थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ होगा और तीन साल में मिडल होगी जिसमें सिक्स, सेवन्थ, एट्थ और चार साल का जो कोर्स होगा वो नाइन्थ एसएससी और इलेवेंथ को F Y G C, S Y G C, twelfth को कहा जाएगा। और ख़ास बातें ये हैं कि ट्वेल्थ का ही बोर्ड रहेगा अब और दसवीं का बोर्ड ख़त्म, एम फिल भी बंद और कॉलेज की डिग्री अब चार साल की होगी। पाँच साल तक के सभी बच्चों को मातृभाषा में ही पढ़ाया जाएगा। अंग्रेजी भी एक सब्जेक्ट ही रह जाएगा, उसमें पढ़ाया नहीं जाएगा। अब बारहवीं में ही जो बोर्ड है, जो दसवीं में होता था, अब वो नहीं है। ये नई education policy में है। नौवीं से बारहवीं कक्षा सेमेस्टर की परीक्षाएं होंगी और स्कूल शिक्षा पाँच तीन जमा तीन जमा चार के फॉर्मूले के तहत पढ़ाया जाएगा। कॉलेज की तीन साल की डिग्री उन छात्रों के लिए ही रहेगी जिन्हें आगे नहीं पढ़ना, यानी हायर एजुकेशन में नहीं जाना, और जिन्होंने हायर एजुकेशन जाना है उन्हें चार साल की डिग्री करनी होगी। अब ये तो है ही दसवीं में अब बोर्ड एग्ज़ाम नहीं होंगे, लेकिन बीच में स्टूडेंट दूसरा कोर्स कर पाएंगे हायर एजुकेशन में फिफ्टी परसेंट। अब बच्चे एक कोर्स के साथ दूसरा कोर्स बीच में करना चाहें तो वो ब्रेक लेकर एक कोर्स बीच में रोक सकते हैं, फिर दूसरा कोर्स भी कर सकते हैं। और हायर एजुकेशन में भी कई सुधार किए गए हैं, मतलब ग्रेडेड जो ग्रेड मिलेंगे ये सब कुछ अब नई तरीके से होगा। इसके अलावा जो हमारी क्षेत्रीय भाषाएं हैं जैसे पंजाबी, मराठी, उसमें ई कोर्स शुरू किए जाएंगे और लैब्स भी विकसित होंगे। पैंतालीस हज़ार जो हमारे कॉलेज हैं, इन सब कॉलेजेस में एक नियम हमने बनाना है, इसे एन ई टी एफ कहा गया है। अब स्टूडेंट्स को एम फिल नहीं करना होगा, एम ए के बाद सीधा ही बच्चे पी एच डी कर पाएंगे। कॉलेज की डिग्री तीन और चार साल की होगी। जिसने हायर एजुकेशन लेनी है उसके लिए चार साल और जिसने वहीं पढ़ाई छोड़नी है उसके लिए तीन साल। तीन साल में पहले साल में सर्टिफिकेट मिल जाएगा, दूसरे साल पर डिप्लोमा और तीसरे साल में स्टूडेंट्स को डिग्री मिल जाएगी। I hope आपको new education policy 2020 के बारे में सब पता चल गया है। अगर कुछ डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।